पाकिस्तान तारीख की बदतरीन माशी बहरान की सिचुएशन से दो चार है और ऐसे में IMF का रूठना हमें बहुत महंगा पड़ सकता है।
इंडिया ने IMF से पाकिस्तान का लोन रोकने के लिए भी रिक्वेस्ट कर दी है। इंडिया की तरफ से IMF को ये कहा गया है,
पाकिस्तान ये पैसा लेकर डिफेंस पे ना अपनी आर्मामेंट्स पे ना लगाए और दूसरी उनकी कंडीशन है भारत की तरफ से ये डिमांड की जा रही है ये पैसा लेकर दूसरे मुल्कों को ना दिया जाए आगे मजीद।
IMF ने पाकिस्तान को जो पैसा देना है उसके लिए इंडिया ने कुछ शराइत रख दी हैं IMF के सामने, कंडीशंस रख दी हैं।
के बाद भारत ने पाकिस्तान को दी जा रही IMF की मदद को लेकर भी कड़ा रुख अपनाया है। भारत ने पहली बार बेल आउट पैकेज के मसले पर IMF को सीधी चेतावनी दी है। भारत ने कहा कि पाकिस्तान को दी जा रही आर्थिक मदद की निगरानी जरूरी है। IMF से पाकिस्तान को मिलने वाले फंड का इस्तेमाल सेना या कर्ज को चुकाने के लिए नहीं होना चाहिए।
डिफेंस पे ना अपनी आर्मामेंट्स पे ना लगाए और दूसरी उनकी कंडीशन है भारत की तरफ से ये डिमांड की जा रही है ये पैसा लेकर दूसरे मुल्कों को ना दिया जाए आगे मजीद। लेकिन देखें कहाँ तक सुनी जाती है। 17 परसेंट जो है शेयर वो अमेरिकन का है IMF के अंदर, तो जाहिर है उसका असर रसूख अमेरिका ही चलता है। भारत की अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है उन्होंने, लेकिन वो पता नहीं कितना इफेक्टिव।
मगर सर पाकिस्तान जो कर्जा ले रहा है उस पर सिवाय पाकिस्तान के पूरी दुनिया परेशान है, चाहे वो भारत हो चाहे अमेरिका हो, लेकिन पाकिस्तान को जो लोग चला रहे हैं वो बिल्कुल भी फिक्र नहीं कर रहे, उनको कोई परेशानी नहीं, वो तो तैयारी कर रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब एक बार फिर प्रेसिडेंट बन के आएंगे, लेकिन करेंगे क्या, क्या पावर होगी उनके पास?
पावर पहले कौन सी इनके पास होती है, अब ये कौन सी नई बात है। लेकिन उसमें आरज़ू जो मैं सबसे बड़ी जो मैं मैं आपको ये बात बताना चाहूंगा कि अमेरिका में बैठे हुए मैं कंसर्न ये हूं कि ये पैसा पाकिस्तान जाएगा भी कि नहीं जाएगा, ये ये किस तरह जाएगा। पहले आपका पैसा कुछ तो यही इधर उधर हो जाता है, कुछ आप पाकिस्तान जाके जो प्रोजेक्ट आप करते हैं डेवलपमेंट के आगे पीछे, वहां से करप्शन में फिर वापस आ जाता है पैसा।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से मिल रहे कर्जे से पाकिस्तान अपना देश चला रहा है। IMF से कर्जे को लेकर भारत ने पाकिस्तान पर बड़ा हमला बोला है। भारत ने पाकिस्तान को दिए जा रहे बेल आउट पैकेज पर कड़ा रुख अपनाते हुए कहा है कि कर्ज के पैसों की कड़ी निगरानी को लेकर IMF को सतर्क किया गया है। भारत ने पाकिस्तान को लेकर चेतावनी दी है कि पाकिस्तान इस कर्जे का रक्षा खर्च या किसी देश का कर्जा चुकाने में ना करे। इस पैसे को गलत जगह इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। पिछले साल जुलाई में IMF ने पाकिस्तान को तीन अरब डॉलर का शॉर्ट टर्म वॉय अरेंजमेंट कर्ज दिया था। यह कर्ज गंभीर वित्तीय संकट के समय जूझ रहे देशों को दिया जाता है। यही कर्ज पाकिस्तान को भी दिया गया था। पाकिस्तान में आपातकाल की स्थिति बनी हुई थी। इस कर्ज की समीक्षा के दौरान IMF के कार्यकारी निदेशक कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम ने IMF के कार्यकारी बोर्ड के सामने यह प्रस्ताव रखा।
आमतौर पर भारत पाकिस्तान की IMF की कर्ज की मांगों से दूर ही रहता है, लेकिन इस बार भारत सरकार ने कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम से अनुरोध किया है कि वह IMF बोर्ड को बताए कि IMF से लिए कर्जे का पाकिस्तान किस तरह से इस्तेमाल कर रहा है।
आगे पीछे वहां से करप्शन में फिर वापस आ जाता है पैसा। और बल्कि ये IMF को भी पता है चीजें, क्योंकि करप्शन में तो आप you are leading, you leading in the world. तो पाकिस्तान में आज तक मैं, बल्कि मेरे लिए जो एक और कंसर्न ये है कि किसी ने आज तक ये पूछा नहीं सुप्रीम कोर्ट में कोई रिट लगा के ये पैसा कहां जा रहा है, सेवेंटी बिलियन डॉलर गया कहां है जो पाक ये आपने जो आपके अब अमेरिका के अंदर भी नहीं मौजूद। और मैं इस चीज का सबसे बड़ा नाकिद रहा हूं, इसका सबसे बड़ा सपोर्टर रहा हूं कि कौमें लीडर लीड करते हैं, लेकिन कौमों के अंदर एपेटाइट होनी चाहिए तरक्की की, उनके अंदर अर्ज होनी चाहिए, विल होनी चाहिए। और वो विल अब मुझे ईस्ट से नजर आ रही है, वो मुझे अब आ, आ, भारत से नजर आ रही है। भारत से पहले चाइना में थी, चाइना ने बड़े शॉर्ट पीरियड के अंदर तरक्की की। जब मैं यहाँ आर्टिकल पढ़ता था कि किस तरीके से चाइनीज स्टूडेंट चाइनीज इंस्टीट्यूशन से पढ़ के वापस जा रहे हैं, फिर मैंने ये आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना शुरू किया कि भारत के स्टूडेंट जो है वो भारत यहाँ यूनिवर्सिटियों से पढ़ के वापस जा रहे हैं इस वक्त। बल्कि मुझे याद है कि अब से कुछ अर्सा पहले मैंने एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें लिखा था ब्रेन ड्रेन की जगह brain returning back to India, जिसमें खासकर कैनेडियन, अमेरिकन और ब्रिटिश जो भारतीय लोग थे, एक तो उनको पैकेजेस अच्छे मिल रहे हैं, अपनी फैमिलीज के साथ रहते हैं, और दूसरा ये है कि अपनी मर्जी की चीजें। खासकर चीमा साहब एक चीज शेयर करना चाहूंगा, मेरी तस्वीर हरमंदर साहब के साथ है। मेरे लिए सबसे बड़ा एक एक वाकया आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। मेरा ये तीसरा ट्रिप था हरमंदर साहब। हरमंदर साहब बड़ा स्पिरिचुअली मैं मेरे लिए सबसे ज्यादा उसमें जो फीलिंग्स होती हैं कि आपको पता है जो पंजाब की हमारी जो जट बरादरी है सारी, वी आर हमारी एंसेस्टर सारे सिख थे।
है कि पाकिस्तान को जो लोन दिया जा रहा है उसमें ये मेक श्योर किया जाए कि वो लोन ना तो डिफेंस बिल्स में इस्तेमाल हो, ना तो मिलिट्री यूज़ के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए और ना ही repayment of loans from countries के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए। यानी पाकिस्तान को जो पैसा IMF ने अब देना है, जिसके लिए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, जो कि पहले भी वो कहते रहे कि हमसे नाक रगड़वाई है इन्होंने और लकीरें निकलवाई हैं नाक से, इतनी एफर्ट्स के बाद अब एक बार फिर वही एफर्ट्स करनी पड़ रही हैं और IMF से अब पैकेज मांगा जा रहा है। तो IMF ने पाकिस्तान को जो पैसा देना है उसके लिए इंडिया ने कुछ शराइत रख दी हैं IMF के सामने, कंडीशंस रख दी हैं। और इंडिया ने IMF को ये कहा है कि अगर आप पाकिस्तान को लोन देते हैं तो उसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि वो लोन, वो पैसा पाकिस्तान ना तो अपनी आर्म्ड फोर्सेस के लिए इस्तेमाल करे, और ना ही उसको दूसरे कंट्रीज़ की जो लोन रीपेमेंट है उसके लिए इस्तेमाल किया जाए। अब ये बहुत कड़ी शराइत हैं जो इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के लिए IMF के सामने रखी गई हैं। आप अंदाज़ा ये करें कि इंडिया अब IMF को ये कह रहा है कि पाकिस्तान को लोन ना दो, और अगर पाकिस्तान को तुम लोन दोगे और पैसा दोगे तो तुम्हें इसके लिए ये कंडीशंस जो हैं उसके सामने रखना होंगी। तो पाकिस्तान इसका क्या जवाब दे सकता है? इससे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि ये कहा गया कि जो दरियाई रावी है उसका पानी रोक लिया गया है, और इंडिया ये कह रहा है कि अब जो पाकिस्तान को दरियाई रावी के ज़रिए जो पानी मिलता था वही पानी, वही वाटर अब जम्मू कश्मीर वाले इस्तेमाल करेंगे। कश्मीर के लोग उस पानी को क्यों ना इस्तेमाल करें, पाकिस्तान के लोग उसको जो इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम अब वो जम्मू कश्मीर में वो पानी दिया जाएगा। तो रिवर रावी तो खैर पहले ही सूखा पड़ा, यानी हम तो हमेशा से ये देखते चले आ रहे हैं कि जब भी लाहौर में रावी की तरफ कभी जाना होता था तो पता ही चलता था कि रावी ते सुक्का ਪਿਆ ਜੇ, ਉਹ ਤੇ ਸੁੱਕਾ ਪਿਆ ਜੇ, ਰਾਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। तो पानी उसमें पहले भी जो है वो अक्सर कम ही रहता था, लेकिन ठीक है, ये जो एक स्टेप उस तरफ से लिया गया, ये कहा गया और पाकिस्तान ने कहा कि ये तो रावी का पानी बंद कर दिया है। तो जो वाटर क्राइसिस है या जो दोनों के बीच वाटर मैनेजमेंट है उसके ऊपर हम पहले भी कई बार बात कर चुके हैं, और उसमें अब तो ऐसा भी हुआ बीच में कि पाकिस्तान ने कहा कि नहीं, मीडिएशन नहीं मानते और इंटरनेशनल कोर्ट में जाएंगे। और उसके बाद होता क्या है, सवाल पता क्या है? सवाल यही कि जब ऐसी कोई डेवलपमेंट होती है तो पाकिस्तान की तरफ से बढ़ के बहुत मारी जाती हैं, बहुत उसमें बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं।